Audio Jungle. Audio Jungle.
कैलाशपुर हनुमाना में महिला की हत्या से इलाके में दहशत का माहौल। महिला की हत्या जब हुई जब उसके पति अपने बेटे को इलाज के लिए लेकर जबलपुर गए हुए थे। चार पांच दिन से वो जबलपुर में थे। महिला घर में अकेली थी। शायद इस बात की जानकारी किसी परिचित को रही होगी। वो महिला के घर में घुसा, उसने महिला के हाथ पैर बांधे, पूरे घर का सामान उसने बिखेर दिया। महिला के गले का लॉकेट और घर में रखे तीस हजार रुपए गायब हैं। महिला के गले के निशान साफ तौर से बताते हैं उसकी हत्या इसी वजह से हुई होगी। कैलाशपुर हनुमाना में 55 साल की महिला की हत्या से इलाके में सनसनी। मौके पर FSL team, dog squad, fingerprint सहित वरिष्ठ अधिकारी मौजूद। महिला के शव को पोस्टमार्टम के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र हनुमना भेजने की तैयारी। खबर लिखे जाने के समय हम आपको बता दें, हनुमना के कैलाशपुर में ब्रजलाल गुप्ता अपने परिवार के साथ रहते थे। बीते चार पाँच दिन पहले से उनके बेटे की तबीयत खराब थी। वह बेटे को लेकर इलाज कराने जबलपुर गए हुए थे। घर पर उनकी पत्नी सुखबरी बाई गुप्ता उम्र 55 साल अकेले थी। 31 जनवरी को जब दिन भर उनके घर का दरवाज़ा नहीं खुला तो पड़ोसियों को चिंता हुई। आज सुबह पड़ोसियों ने दरवाजे को खटखटाया, दरवाज़ा खुला, सामने सुखबरी बाई गुप्ता की लाश पड़ी हुई थी। घर का पूरा सामान बिखरा हुआ था। इस बात की सूचना तत्काल ही हनुमना पुलिस को दी गई। हनुमना पुलिस ने वरिष्ठ अधिकारियों को घटना से अवगत कराया। तत्काल ही मौके पर पुलिस के सभी वरिष्ठ अधिकारी पहुंच गए। एफएसएल टीम को भी बुलाया गया। फिंगरप्रिंट और डॉग स्क्वाड टीम भी मौके पर पहुंची। जांच प्रारंभ की गई। महिला की लाश को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र हनुमना में पोस्टमार्टम के लिए भेजने की तैयारी की जा रही थी। पुलिस की माने तो घर के पूरे कपड़े और बिखरे सामान इधर उधर फैले हुए थे। महिला के हाथ पैर बंधे थे। पहली नज़र में ऐसा प्रतीत हो रहा था कोई व्यक्ति परिचित रहा होगा, चोरी की नीयत से घुसा होगा। महिला के गले में भी चोट के निशान दिखाई दे रहे हैं। पुलिस मानकर चल रही है महिला की मौत इसी वजह से हुई। हालांकि सबको इंतजार है पोस्टमार्टम रिपोर्ट का। उसके आने के बाद ही हत्या के सही कारणों का पता चल पाएगा। महिला ने गले में लॉकेट पहन रखा था। घर में लगभग तीस हजार रुपए थे। घर वालों की माने तो ये दोनों चीजें नहीं हैं। इसके अलावा भी घर का सामान पूरी तरीके से बिखरा हुआ था। जांच के बाद ही घर वाले तय कर पाएंगे कि उनके घर से क्या-क्या गायब है। पति और लड़के की अनुपस्थिति में महिला घर में अकेली, शायद इस बात की जानकारी किसी परिचित को रही होगी, जिसके चलते वह महिला के घर में चोरी की नीयत से घुसी।
होगा, उसने महिला बाँध दिए होंगे। घर के सारे सामान को इधर उधर बिखेर कर अपने मतलब का सामान निकाला और नौ दो ग्यारह हो गया। महिला के गले में लाकेट भी नहीं, चोट के निशान, घर में रखे पैसे भी गायब। महिला के गले में चोट महिला की मौत का कारण बन सकती है, ऐसा पुलिस मान रही है। पूरे मामले को लेकर हमने रीवा के एडिशनल एसपी अनिल सोनकर से बात की। आइए आपको सुनाते हैं मामले को लेकर उनका क्या कुछ कहना है।
हनुमना में कैलाशपुर गांव के अंतर्गत एक ब्रजलाल गुप्ता का परिवार रहता है। ब्रजलाल गुप्ता अपने बच्चे के साथ में इलाज करने के लिए पिछले तीन चार दिन पहले से जबलपुर गए हुए थे। उनकी पत्नी जो है वहाँ अकेले थी और कल जो है दिन भर वो घर से बाहर नहीं निकली तो आस पड़ोस के लोगों को शंका हुई। उन्होंने घर जा कर के देखा तो उनकी लाश पड़ी हुई थी। इसकी सूचना पुलिस को मिली। उनकी पत्नी जो सुखवरिया बाई गुप्ता है, उम्र लगभग पचपन वर्ष है। पुलिस जो है मौके पर पहुंची तो पाया गया कि उनके हाथ पैर बंधे हुए थे, कपड़े और कुछ उनके सामान पूरे घर के डिस्टर्ब थे। प्रथम दृष्टया ऐसा प्रतीत होता है कि कोई व्यक्ति चोरी करने घुसा हो और परिचित हो, इसलिए उसने उसका हाथ पैर बांध दिए थे और चिल्लाने पे तो गले में चोट है जिससे उसकी मृत्यु संभवतः हुई है। लाश को पीएम के लिए भेजा गया है। घटनास्थल पर एफएसएल टीम, डॉग स्पॉट स्क्वाड और फिंगरप्रिंट यूनिट पूरा गया हुआ है। एसडीओपी मऊगंज भी हैं, वरिष्ठ अधिकारी भी वहां पहुंचे हुए हैं।
Audio Jungle. Audio Jungle.